और बात आगे पड़ते भी नरीला की कर लेते हैं घटनास्तल पहुचे हैं सियम केज़िवाल मृतिकों के परिजनों को 10-10 लाग की आर्थिक मदद का एलांग किया गया है दोश्यों को बक्षा नहीं जाएगा ये अर्विन केज़िवाल की तरफ से कहा गया है तस्वीर आपको दिखा रहे हैं दिल्ली के मुखे मंत्री अर्विन केज़िवाल घटनास्तल पर पहुचे हैं और उनकी तरफ से ये साफ कह दिया गया है कि जो भी दोशी है उनको बक्षा नहीं जाएगा मृतिक्यों के परिज़नों को दस-दस लाख की आर्थिक मदद का एलान भी नोंने किया है रात को जो आग लगी है ये बड़े दुख की बात है बता रहे हैं कि पेंट की फैक्टरी थी और हम जानते हैं कि पेंट कितना जोलनशील पदार्थ होता है और वहाँ पे उसमें आग से जो सारा इसका केमिकल था वो बता रहे है नालियों में बहने लग गया और नालियों में भी आसपास की इलाके में सारे में आग लग गई आसपास की दुकाने आसपास के घर कईयों में आग लग गई इसमें ग्यारा लोगों की मृत्ति हुई है चार लोग घायल बताए जा रहे हैं जिन जिन लोगों की मृत्ति हुई है हर एक के परिवार को हम लोगों की समवेदना है और हर एक के परिवार को 10-10 लाग रुपए क मुआफजा राशी दी जाएगी मुख्या मंत्री अर्विन के जुवाल को आपने सुना जो दोशिय उनको बक्षा नहीं जाएगा और मृतिकों के परिजनों को उन्होंने मुआफजा का एलान चाहिए